क्या लखनों में डुक्टर अम्बीट कर महासभा पर चलेगा बुल्डोसर लेकिन सरकार बरबरता पर उतराई है बिल्डोजर की धमकी दे रही है और अगर ये महासभा अत्षी गर खाली नहीं की गई तो यहां बिल्डोजर योगी जी चला सकते हैं ऐसा फर्मान जारी हो गया है जहां रखी हैं बाबा साहब की अस्थियां वो जगे खाली कराएगी सरकार पीछे आप देख रहे होंगे बुद्दविहार बना हुआ है यहां बाबा साहब का अस्थी कलस रखा हुआ है यह सवाल इसलिए उठ रहे हैं क्योंकि लखनाओ के मशूर डोक्टर भीमराव अम्बेटकर मासबा को खाली कराने का फर्मान जारी हुआ है वो जगे जो अम्बेटकर वादियों के लिए किसी तीर्थ से कम नहीं वो जगे जहां बाबा साहब डोक्टर अम्बेटकर की अस्थियां आज भी रखी है वो जगे जहां भारत के पहले दलित राष्टपती के आर नाराइनन ने बोधी व्रक्ष लगाया था वो जगे अब खाली कराने की तयारी है इस बारे में बहुत भिख्षू सुमित रतन का एक वीडियो सोशल मीडिया पर वाइरल हो रहा है आप उन्हें की जवानी सुनिये पूरा मामला आखिर क्या है शम्बानित मुलके मालिकों मैं बहुत दो भिख्षू सुमित रतन इस शमय पहुँचा हुआ हूँ उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनव में और बिधान सबा के ठीक सामने लोग भवन के ठीक पीछे शेकरता भवन के बगल में और बापु भवन के ठीक सामने एक जगे है जो जगे लगबग पचासो बरसों से सम्मान पा रही है जिसे डॉक्टर अंबेटकर महसभा कहते हैं इस इस्थान पर भारत के गड़मान लोग हमेशा आते रहे हैं आदड़िय शम्मानित पूर्व राष्टपती जो हमारे वीच आजकल नहीं है क्यार नारायट जी इहां आये थे उन्होंने अपने हाथों से हबोधी रख्ष लगाया था पीछे आप देख रहे होंगे बुद्दविहार बना हुआ है यहां बाबा साथ का अस्तिकलस रखा हुआ है पीछे देख सकते हैं, बहुत सुंधर बाबा साथ की मूर्थी लगी हुई आप देख सकते हैं यह बाबा साथ की मूर्थी लगी हुई है और मैं ये आपको आज वीडियो क्यों बना रहा हूं इसलिए बना रहा हूं क्योंकि कोट ने अभी नोटिस दिया है कि डॉक्टर अम्बेद कर महासवा हमें खाली करनी पड़ेगी और अगर आप नहीं खाली करना चाते हैं तो कम से कम 22,000 रुपए एक महिने का किराया दें ऐसी इस्तिती में आपको मैं बता दूँ सुप्रीम कोट के विसेस आदेश से मुख्यमंत्री अखलेश यादव का घर खाली करा लिया गया है सुप्रीम कोट के विसेस आदेश से बहुजन समाज पार्टी के राश्टी अध्यक्षा बेहनजी का दिली में घर खाली करा लिया गया है और घर खाली करके उस घर में अरोड मिस्रा चीप जश्टिस को रहने कुली दिया गया है बैसे ये महाशबा आज खाली कराने का आदेश आ गया है ये महाशबा पूरे भारत के पूरे बहुजनों के मान सम्मान का केंदर है बहुत लोग बरोद कर रहे हैं कि और कहीं हम नहीं जाने वाले हैं महाशबा इतनी अच्छी जगए है ये इतना इस्थान बढ़िया है कि जहां बहुत सारे लोगों की यादें जुड़ी है यहां हम खाली से करके नहीं जाएंगे लेकिन सरकार बरबरता पर उतराई है बिल्डोजर की धमकी दे रही है और अगर ये महासबा अत्षीगर खाली नहीं की गई तो यहां बिल्डोजर योगी जी चला सकते हैं ऐसा फर्मान जारी हो गया है तो मैं आप लोगों से जानना चाहता हूँ कि ये जो इस्थान है जहां तथागत भगबान बुद्ध के पीपल का अबरक्ष लगाया गया बाबा साब की रूर्ती लगी है मुहम्मद चक्र लगा है पीचे बहुत बड़ा कार्याले है इसमें भगबान बुद्ध की अस्तियां बाबा साब की अस्तियां रखी हुई है क्या ऐसे इस्थान को को चलना चाहिए इस भाज़पा सरकार को योगी सरकार को क्या इस इस्थान को सुरक्षित रखना चाहिए लेकिन वो लोग बरवरता पर उतर आए है और उसे हर कीमत पर खाली कराना चाहते है कुछ लोग इसका बरोद कर रहे हैं कुछ लोग इसका साथ दे रहे और इसके बदले भी कोई बड़ी जगे ले ली जाए लेकिन कुछ लोग हैं जो इसकी जमीन से जुड़े हुए हैं और इससे इस्ते करते हैं, प्यार करते हैं, लगाओ है क्योंकि पूरे लखनव में इससे अच्छी जगे कोई हो नहीं सकती इसलिए वो ब्रोग कर रहे हैं कि जगे खाली नकराई जाए लेकिन मैं चाहता हूँ कि ये जगे ऐसी ही बनी रहे, खाली नकराई जाए और अगर उत्तर फिदेश सरकार बाबा साब के अंदोलन से, बुद्ध के अंदोलन से प्रभावित है कुछ काम करना चाहती है, तो यहीं वो डबलमेंट करा दे, इसका विकास करा दे लेकिन महासभा का स्थान यही रहना चाहिए क्योंकि पूरे उत्तर फिदेश के लोग, पूरे भारत के लोग आकर किया बैठते हैं और धम और मिसन की चर्चा करते हैं अलाकि इसकी जो कमेटी है, उस कमेटी की क्या राय है, कुछ लोग कमेटी के यह चाते है, यह इस्थान बना रहे, कुछ लोग कमेटी के चाते हैं, इसके बदले का स्थान मिल जाए, मैं उनकी राय से इतफ़ात नहीं रहता हूँ मैं एजे बहुत विच्छू, बहुजन आंदोलन का मुख हूँ, बहुजन आंदोलन का बहाख हूँ, तो मैं अफील करता हूँ कि इस स्थान को बचाने के लिए सामाजिक लोगों को, धार्मिक लोगों को, राजनेतिक लोगों को आगे आना चाहिए और इस डॉक्टर अंब जिसका जिक्र भिखु सुमित रत्न कर रहे थे। इसलिए हम इस मामले के लीगल स्टेटस के बारे में ज्यादा नहीं जान पाए। लेकिन जानकारी के मुताबिक ये सरकारी संपत्ती है जिससे 99 साल की लीज पर दिया गया था। लेकिन अब इसे खाली कराने की तैयारी है। यहां आपको ये भी बता देना ज़रूरी है कि इस जगे खुदराश्टपती, प्रधान मंत्री और मुख्य मंत्री भी बाबा साहब को नमन करने आते रहे हैं। बीजेपी सरकार की ओर से लखनू के एशबाग में एक समारक बनवाया जा रहा है जहां अस्थी कलश को शिफ्ट किया जाएगा। खुदराश्पती रामनात कोविन ने इसका सिल्या नाश किया था। नई जगे जाने को लेकर अमबेट करवादियों में अलग-अलग रहे हैं कि नई जगे समारक बन रहा है तो बन जाए लेकिन पुरानी जगे को खाली ना कराया जाए क्योंकि इससे अमबेट करवादियों की यादे जुड़ी हैं। बिख्खु सुमित रतने जैसे अमबेट करवादी पूछ रहे हैं कि क्या भारत के समविधा निर्माता जुक्टर अमबेट कर की याद में इस जगे को ही समारक के तोर पर विक्सित नहीं कर सकते। लोग सवाल उठा रहे हैं कि जो बीजेपी वोटो के लिए दलितों के घर जाकर खाना खाती है वो उन दलितों के सबसे बड़े नायक बाबा सहब के समान के लिए इतना भी नही होगा कि योगी सरकार अमबेट कर महसभा को लेकर अब क्या कदम उठाती है इस बारे में आपकी क्या राय है कमेंट में जरूर लिखें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें ब्यूरो रिपोर्ट ते न्यूस बीग